हेलो स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स आज के लेक्चर में हम स्टडी करेंगे two way slab. Two way slab हम लास्ट लेक्चर में भी डिस्कस कर चुके हैं कि अगर longer span by shorter span का रेशियो दो से ज़्यादा होगा तो वन वे स्लैब होगी, जिसमें एक ही डायरेक्शन में मोमेंट जनरेट होगी और रिइंफोर्समेंट जो होगा मेन स्टील वो शॉर्टर स्पैन के अलोंग होता है और वो टू एजिस पे सपोर्टेड होती है, वन वे स्लैब। उसी तरह टू वे स्लैब में क्या होता है कि फोर एजिस सपोर्ट होती हैं, रेशो जो होता है लॉन्गर स्पैन से शॉर्टर स्पैन वो लेस देन टू और इक्वल टू टू होता है और बेंडिंग मोमेंट दोनों डायरेक्शन में जनरेट होती है। अब ये जो टू वे स्लैब है टू टाइप्स की होती हैं, रिस्ट्रेन स्लैब्स और अनरिस्ट्रेन स्लैब। रिस्ट्रेन स्लैब क्या होती हैं, जब हमारी स्लैब लोडेड हो तो क्या होता है, जब स्लैब पे लोड लगा हुआ है तो जो स्लैब के कॉर्नर्स हैं वो ऊपर की ओर मूव करने की कोशिश करते हैं, corners trying to lifted up, ठीक है। तो उन जब कॉर्नर्स लिफ्ट करना की कोशिश कर रहे हैं ऊपर की ओर तो उनको उस लिफ्टिंग से रोकने के लिए हम उन्हें प्रिवेंट कर देते हैं। ठीक है, कैसे प्रिवेंट करते हैं हम उनको, या तो वो बीम से कनेक्ट होंगे या फिर वो वॉल के ऊपर सपोर्टेड होंगे, ठीक है। अगर बीम से कनेक्ट है, ध्यान से सुनिएगा, अगर आपका स्लैब का कॉर्नर, ठीक है, आपके बीम से कनेक्ट है तो क्या होगा, तो वो कॉर्नर लिफ्ट नहीं होगा, वो बीम उसको रिस्ट्रेन कर लेगा। बट अगर वॉल है, वॉल के ऊपर अगर स्लैब है, ये स्लैब है, ठीक है, ये वॉल है, तो अब इसको लिफ्ट होने से कैसे रोकेगा, ठीक है, इसको लिफ्ट होने के लिए कैसे रोकेगा, दोबारा से मैं बताता हूँ, दोबारा से एक बार और ध्यान से देख लेते हैं कि रिस्ट्रेन स्लैब में कॉर्नर्स होते हैं, जब स्लैब के ऊपर लोड आता है तो कॉर्नर्स अपवर्ड की ओर लिफ्ट करने का कोशिश करते हैं, उसको रोकने के लिए या तो वो सपोर्ट होकर सपोर्ट करते हैं बीम से, माने बीम सपोर्ट करता है कि उसको लिफ्ट ना करे, या फिर अगर वो सिंपल सपोर्टेड है और वॉल के ऊपर केवल स्लैब रखी हुई है तो क्या होता है, जो सुपर स्ट्रक्चर है हमारा, यानी कि ये आपकी वॉल है, ठीक है, वॉल के ऊपर ये आपकी स्लैब है, अब इसका ये कॉर्नर ऊपर की ओर लिफ्ट करेगा लोड की वजह से, यहाँ पे लोड है, ठीक है, तो लेकिन इसके ऊपर भी एक और स्ट्रक्चर होगा, इसकी वॉल ये जा रही होगी, तो ये सुपर स्ट्रक्चर जो है इसके ऊपर, ये इसको, इस कॉर्नर को रिस्ट्रेन करेगा। तो इस तरीके से या तो बीम की सपोर्ट से या फिर वॉल की सपोर्ट से हम कॉर्नर को क्या करते हैं, प्रिवेंट करते हैं लिफ्टिंग के लिए, लिफ्टिंग ना हो जिससे। वही चीज़ यहाँ पे बता रहा है कि special torsion reinforcement at the edge to prevent crack. अब कॉर्नर्स पे क्रैक को रोकने के लिए, क्रैक्स डेवलप ना हो तो हम वहाँ क्या करते हैं, टॉर्जन रिइंफोर्समेंट प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। अब हम इसकी फिक्स्ड कैसे करते हैं कॉर्नर्स की, या तो हम कास्ट करते हैं बीम और स्लैब को मोनोलिथिक, या बाय सुपर स्ट्रक्चर जो मैंने अभी बताया था, ठीक है। दो तरीके से हम उनको प्रिवेंट कर सकते हैं। तो दो तरह की टू वे स्लैब होती हैं, एक में कॉर्नर्स एक में कॉर्नर्स रिस्ट्रेन किए जाते हैं, यानी कि उनको अपलिफ्ट होने से रोका जाता है, या तो बीम से या फिर वॉल से, ठीक है। और दूसरा तरह के स्लैब क्या होती हैं, जिनमें कॉर्नर्स को कोई प्रिवेंट नहीं दिया जाता लिफ्टिंग के लिए, ठीक है। तो ये होती है। अब देखिए I S code कुछ चीज़ें रिकमेंड करता है जब टू वे स्लैब डिजाइन करते हैं, ठीक है। तो टू वे स्लैब जब डिजाइन करते हैं तो बहुत सारे स्टेप हैं वन वे स्लैब के ही, तो उनको हम जल्दी से करेंगे और जो नए स्टेप है उनको थोड़ा डिटेल में समझेंगे। तो क्या कह रहा है, हम बात कर रहे हैं रिस्ट्रेन स्लैब की, ठीक है। रिस्ट्रेन स्लैब जिसके कॉर्नर्स को हमने प्रिवेंट किया हुआ है। तो I S four five six annexure D में जो भी पॉइंट मैं बता रहा हूँ इस सारे एनेक्सर डी में लिखे हुए हैं आपके, ठीक है। तो फर्स्ट क्या है कि हमें मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट कैलकुलेट करनी है स्लैब की दोनों डायरेक्शन में, ठीक है, शॉर्टर स्पैन में भी लॉन्गर स्पैन में। जैसे कि आपको याद होगा टू वे स्लैब में मोमेंट जनरेट होती है दोनों डायरेक्शन में, ठीक है। तो उसके लिए जो फॉर्मूला इन्होंने दिया है मोमेंट के लिए, अगर एक्स डायरेक्शन में आप निकाल रहे हो शॉर्टर स्पैन में तो अल्फा एक्स डब्ल्यू यू होगा, सॉरी यहाँ पे डब्ल्यू यू अल्टीमेट यानी factor load L X square, effective span का स्क्वायर और अल्फा एक्स है आपका कोफिशिएंट जो आपको कैलकुलेट करना है। याद होगा आपको वन वे कंटिन्यूस स्लैब में हमने हम मोमेंट और शियर फोर्स के लिए कुछ कोफिशिएंट निकाले थे, सेम एस यहाँ पर भी वही कोफिशिएंट हम निकालेंगे, थोड़ा सा तरीका अलग है। तो देखिए, तो मोमेंट इन शॉर्टर स्पैन का फॉर्मूला ये है, लॉन्गर स्पैन का फॉर्मूला ये है। इसमें हमारा डब्ल्यू आप निकाल ही लेते हो, इफेक्टिव स्पैन भी आप निकाल लेते हो, केवल आपको कोफिशिएंट आपको सीखना है कि कोफिशिएंट कैसे हमें निकालना है, ठीक है। तो alpha X alpha Y are the coefficient, W total load per unit area, M X M Y moments strip of unit width. Unit width ये याद रखना है आपको, ये एम एक्स शॉर्टर स्पैन के अलोंग है, ये लॉन्गर स्पैन के अलोंग है, लेकिन विड्थ जो है स्ट्रिप की वन मीटर है, ठीक है। एल एक्स एल वाई क्या है आपकी लॉन्गर लोटर स्पैन, ठीक है। I S code अब क्या कहता है कि जो स्लैब है हमारी टू वे स्लैब, उसको डिवाइड कर दिया जाता है थ्री पार्ट्स में। एक होता है मिडल स्ट्रिप और एक होता है एज स्ट्रिप, दो होते हैं एज स्ट्रिप, ठीक है। अगर हम इसको डिजाइन करने की बात करें लॉन्गर स्पैन के अलोंग, तो ये इस तरह से तीन पार्ट में डिवाइड होगा, ठीक है। मिडल स्ट्रिप को हम डिजाइन करेंगे, फिर I S code कितना स्टील प्रोवाइड करने के लिए बोल रहा है एज स्ट्रिप पे, वो प्रोवाइड करेंगे, फिर हम टॉर्जन के लिए स्टील प्रोवाइड करेंगे। सेम है जब दूसरी डायरेक्शन में हम डिजाइन करेंगे तो इसको इस तरह से डिवाइड करेंगे। दोबारा से थोड़ा सा धीरे से बताता हूँ कि टू वे स्लैब के अंदर हमें जो डिज़ाइन करनी होती है वो दोनों डायरेक्शन की मूवमेंट को रेसिस्ट करने के लिए करना होता है, ठीक है। अब जब हम लॉन्गर स्पैन में जो लॉन्गर स्पैन की अलोंग जो मूवमेंट जनरेट हो रही है उसके लिए हमें तीन पार्ट्स में डिवाइड करना होगा, और जब शॉर्टर स्पैन की मूवमेंट को हमें रेसिस्ट करने के लिए डिज़ाइन करना है तो उसके लिए अलग तीन पार्ट्स में डिवाइड करना होगा। तीन पार्ट्स क्या है? एजिस है, एजिस स्ट्रिप और मिडल स्ट्रिप, ठीक है। और IS code कहता है जो मैक्सिमम मूवमेंट होगी वो मिडल स्ट्रिप के लिए निकलेगी और रिइंफोर्समेंट मेन जो निकलेगा वो मिडल स्ट्रिप के लिए निकलेगा। एजिस पे क्या प्रोवाइड करना है वो आगे बात करेंगे। और उन्होंने डिस्टेंस भी दे दी है L by L Y by eight ये होगा और three by four L Y ये होगा, ठीक है। इसको याद रखना है, न्यूमेरिकल करते वक्त ये ध्यान आएगा। ओके, अभी जो मैंने बताया कि अल्फा एक्स और अल्फा वाई कैसे निकालना है, ठीक है। तो IS code में ये टेबल दी हुई है, टेबल नंबर 26, ठीक है। यहाँ पे देखो क्या कह रहा है, सबसे पहले आपको पता करना है टेबल ध्यान से। मैं जब न्यूमेरिकल सॉल्व कराऊँगा तो वैल्यू यहाँ पे नहीं बताऊँगा कैसे निकाली, इसलिए अभी समझ लो। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए जो आपके न्यूमेरिकल में किस टाइप की स्लैब दी है। तो इंटीरियर पैनल अगर डिजाइन कर रहे हो, कंटिन्यूस स्लैब है और बीच का एक पैनल डिजाइन कर रहे हो तो आप ये वाला रो यूज करोगे, ठीक है। अगर आप ऐसी स्लैब डिजाइन कर रहे हो जिसका वन शॉर्टर एज डिसकंटिन्यू है, यानी कि ये स्लैब है, ठीक है, ये शॉर्टर स्पैन तो फिक्स हो गया, मतलब इसके आगे कोई स्लैब नहीं है, डिसकंटिन्यू है, और लॉन्गर स्पैन के आगे फिर एक और स्लैब है हमारी, ठीक है, कंटिन्यू चल रही है। तो ये स्लैब कैसी है आपकी? ये स्लैब इस तरह से है कि लॉन्गर स्पैन में तो दूसरी एक और स्लैब कंटिन्यू हो रही है, लेकिन शॉर्टर स्पैन में कोई, यानी one short edge, one sorry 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 one short edge, यानी यहाँ पर भी स्लैब है, केवल एक शॉर्ट एज डिसकंटिन्यू है, ठीक है। One long edge discontinue, two adjacent edge discontinue, two short edge discontinue, two long edge discontinue और थ्री एज। ये इस तरह से आपको, ये आपको लिखा हुआ जो है इसी से समझ में आ रहा है, थ्री एज डिसकंटिन्यू, यानी ऐसी स्लैब टू वे इसकी तीन एजेस डिसकंटिन्यू है, उसके बाद कोई स्लैब नहीं है, केवल एक एज के, एक एज ऐसी है जिसमें हम हमारी कंटिन्यू स्लैब है। तो इस हिसाब से पहले आप पता कर लोगे कि आपकी स्लैब किस टाइप की है, ठीक है। मान लो पहली वाली इंटीरियर स्लैब है, ठीक है। उसके बाद आप L Y by L X का रेशियो निकालोगे, मान लो 1.2 आ गया, ठीक है। तो ये है आपका शॉर्टर स्पैन के लिए कोफिशिएंट क्या हो जाएगा, नेगेटिव मोमेंट के लिए हो जाएगा, पॉजिटिव के लिए हो जाएगा, ठीक है। अल्फा एक्स अल्फा एक्स नेगेटिव के लिए, पॉजिटिव के लिए। और लॉन्गर स्पैन के लिए आपका वैल्यू ये होगी, तो नेगेटिव के लिए, पॉजिटिव के लिए, ठीक है। इस तरह से आपका अल्फा एक्स निकल जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। ओके, IS code कह रहा है maximum moment calculate and apply on the middle strip. ये अभी मैंने बताया जो मैक्सिमम मोमेंट एम यू एक्स जो निकलेगी और एम यू वाई जो निकलेगी मैक्सिमम मोमेंट, वो मिडल स्ट्रिप के लिए निकलेगी, ठीक है।
अच्छा, ये जो कह रहा है tension reinforcement provided at mid span in the middle strip shall extend into lower part of the slab within 0.25 L of continuous edge and 0.15 L discontinuous. ये वही बात कह रहा है कि अगर आप जो हमने पहले बताई थी कि हमें कुछ बार्स 50% ऑफ बार उसको नेगेटिव मोमेंट के लिए बैंड अप करना होता है, तो बैंड अप के लिए जो डिस्टेंस हमने बताई थी, याद होगा आपको, ये distance 0.15 L for discontinue और कंटिन्यू के लिए 0.25 L. 50% for negative moment जो अभी बता रहा था मैं, जो ऊपर की ओर बैंड होगा आपका, ये बाहर जा रहा है और ये बैंड हो रहा है, ये ये जो होगा, ये बैंड जो हुआ ये 50% होगा मेन रिइंफोर्समेंट का। अगर यहाँ पे दिया हुआ है 4 बार, यहाँ पे होंगे 2 बार, यहाँ पे स्पेसिंग 100 दिए तो यहाँ 200, डबल आधी कर देनी है, ठीक है, ओके। तो ये थी टू वे स्लैब। अब न्यूमेरिकल समझना है आपको तो आपको सब चीज़ क्लियर हो जाएगी। तो न्यूमेरिकल में देखिए क्या दिया हुआ है, design a reinforced concrete slab for a room, clear dimension ये, ठीक है, यानी कि longer span 5 metre, shorter span 4 metre. Slab is supported on walls, walls की विड्थ दी है 230 M M. Slab carrying live load 4 kilometre per metre square, M twenty five F E चार सौ पंद्रह, corners of the slab held down या प्रिवेंट किए हुए हैं, ठीक है। Given data, longer span 5 meter, shorter span 4 meter, live load 4 kilometer per meter square, M25 Fe 415, corner of the slab are held down. यहाँ तक कोई डाउट नहीं है, ठीक है। क्या कह रहा है ये कि एक स्लैब है, टू वे स्लैब, जिसका ये है आपका 5 मीटर, ये है 4 मीटर, लाइव लोड 4 लग रहा है इस पे, और ये रिस्ट्रेन है चारों कॉर्नर से, ठीक है, ओके। अब देखिए स्टेप क्या है, न्यूमेरिकल को सॉल्व करेंगे। सबसे पहले डेप्थ निकालोगे, थिकनेस ऑफ द स्लैब, फिर इफेक्टिव स्पैन निकालोगे, फिर बेंडिंग मोमेंट के लिए आपको अल्फा निकालना होगा, फिर मिडल स्ट्रिप के लिए रिइंफोर्समेंट निकालोगे, फिर एज स्ट्रिप के लिए निकालोगे, फिर टॉर्जन के लिए निकालोगे, फिर check for shear and deflection, ठीक है। ये सारे पार्ट करने हैं। मैं इसमें आपको ये पार्ट नहीं बताऊंगा, check for shear and deflection, क्योंकि सेम एज ये जो लास्ट टाइम पे न्यूमेरिकल कराया था, आप उसमें क्या करते थे, वी यू आपको पता होता था, आप टाउ वी निकालते थे, टाउ सी निकालते थे, वहाँ पे चेक करते थे और लिखते थे। हमेशा आपको एक ही रिजल्ट आएगा स्लैब के केस में, no shear reinforcement requirement. Deflection के केस में आप एल बाई डी रेशियो निकालते थे, एल बाई डी रेशियो मान लो 20 है तो उसमें के का मल्टीप्लाई करते थे, वो I S code से के कोफिशिएंट निकलता था। फिर जो एल बाई डी आप प्रोवाइड कर रहे हो वो चेक करते थे और वो ओके निकल जाएगा, तो डिफ्लेक्शन ओके, ठीक है। तो ये स्टेप है, फर्स्ट स्टेप है कैलकुलेशन ऑफ डेप्थ।
तो डेप्थ कैलकुलेशन के लिए लॉन्गर स्पैन पाँच मीटर, शॉर्टर स्पैन चार मीटर, लाइव लोड चार किलोमीटर। अब देखिए क्लॉज 24.1 पेज नंबर 39 पे I S code 456 क्या कहता है कि अगर शॉर्टर स्पैन साढ़े तीन मीटर से कम है और लाइव लोड तीन किलोमीटर पर मीटर स्क्वायर से कम है, अगर ये दो कंडीशन है तो हमें कैसे निकालना है depth? L by D is equal to thirty five into modification factor for mild steel. L by D is equal to thirty five into modification factor into point eight four F E चार सौ पंद्रह, और हम इससे डी निकाल लेंगे। बट हमारा तो जो लाइव लोड है वो चार किलोमीटर है, यानी ये वाली कंडीशन भी फेल हो रही है, और हमारा जो शॉर्टर स्पैन है वो साढ़े तीन मीटर से ज़्यादा है। अगर कम होता तो ये कंडीशन हम लगाते। अब क्या करना है, जब हमारा क्योंकि शॉर्टर स्पैन चार मीटर है, साढ़े तीन से ज़्यादा और लाइव लोड भी ज़्यादा है, तो क्लोज कहता है हमारा twenty three point two point one कहता है कि L by D ratio twenty होगा और multiply by modification factor. Modification factor कहाँ से निकालेंगे आप? Figure number four I S code four five six से, ठीक है। मॉडिफिकेशन फैक्टर निकालने के लिए आपको एफ एस निकालना होगा, stress in steel at service load होता है ये, तो उसका फॉर्मूला ये point five eight F Y A S T require, कितना रिक्वायर है ए एस टी और कितना प्रोवाइड कर रहे हो, ठीक है। अभी तो हमें ए एस टी पता नहीं है, तो हम एज्यूम कर रहे हैं कि जितना रिक्वायरमेंट है उतना ही प्रोवाइड कर रहे हैं, तो दोनों इक्वल होंगे तो ये वन के इक्वल हो जाएगा, ठीक है, एरो लगाया हुआ है। अगर ये वन होगा तो एफ एस हमारा निकल जाएगा। पी टी भी हमें नहीं पता, तो हमें पीटी की रेंज होती है minimum to maximum point three to point six slab के लिए, तो हमने पॉइंट फोर एज्यूम कर लिया है। अब हमें एफ एस भी पता है, पीटी भी पता है, इन दोनों को डाय फिगर में देख के, जो एक फिगर है इस तरीके से figure number four I S code में हमें एम एफ की वैल्यू मिल जाएगी और L by D is equal to twenty into M F multiply करके हमारा डी निकल जाएगा। डी आ रहा है वन फिफ्टी थ्री, वन सिक्सटी इसको एज्यूम कर लेंगे राउंड अप करके। और कैपिटल डी यानी ओवरऑल डेप्थ क्या होता है, क्लियर कवर प्लस डाया का हाफ, क्लियर कवर बीस एम एम हमने एज्यूम कर लिया, डाया हमने आठ सॉरी दस का एज्यूम कर लिया, तो टेन बाई टू, तो ये आ गया वन एट्टी फाइव, ठीक है। कोई भी डाउट हो तो कमेंट कर देना वीडियो में और उसको सब्सक्राइब कर लेना। कभी फिर आप ये कहो कि मैं भूल गया लेक्चर, मैंने मेल नहीं देखा, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना जो आपको नोटिफिकेशन मिल सके। और कोई भी डाउट हो तो कमेंट जरूर करना, ठीक है। डेप्थ हमारी निकल चुकी है, फर्स्ट स्टेप हो चुका है। अब सेकंड स्टेप है हमारा इफेक्टिव डेप्थ। तो शॉर्टर स्पैन के केस में इफेक्टिव डेप्थ का फॉर्मूला है clear span plus effective depth, और क्लियर स्पैन और सपोर्ट का हाफ में से जो लेसर वैल्यू होगी। तो ये हमने जब कैलकुलेशन करी तो लेसर वैल्यू कौन से निकली, four point one six zero. Same as longer span में भी आप निकाल लेंगे तो लॉन्गर स्पैन में वैल्यू निकलेगी आपकी five point one six zero metre, ठीक है। कोई इसमें तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए भाई।
ठीक है, दो कंडीशन होती है इफेक्टिव स्पैन निकालने के लिए। क्लियर स्पैन चार मीटर प्लस इफेक्टिव डेप्थ 160 mm और क्लियर स्पैन प्लस सपोर्ट का हाफ प्लस सपोर्ट का हाफ, इन दोनों में से जो लेसर होगा वो ले लेते हैं। इस तरह शॉर्टर स्पैन में हमने ये निकाल लिया, लॉन्गर स्पैन में भी सेम ऐसे 5.160 आ जाएगा। अब लोड कैलकुलेशन, सेल्फ वेट तो overall depth density into one metre की स्ट्रिप, ये आ गया हमारा। फ्लोर फिनिश एज्यूम कर लिया है, ये आ गया। लाइव लोड गिवन है तो टोटल लोड आ गया ये, इसको 1.5 से मल्टीप्लाई किया तो फैक्टर लोड आ गया ये। इसमें भी कोई डाउट नहीं होना चाहिए आपको। अगर यहाँ पे एक डाउट आ रहा होगा कि पॉइंट एट जो फ्लोर फिनिश एज्यूम किया है किलोन्यूटन पर मीटर स्क्वायर, उसको पर मीटर करने के लिए जो वन मीटर की स्ट्रिप हम ले रहे हैं उससे मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। इफेक्ट डेप्थ निकल चुकी है, इफेक्टिव स्पैन निकल चुका है, बेंडिंग मोमेंट अब क्या कहता है कि simple supported slab I S four five six two thousand table twenty six में हमें जो हमने टेबल स्टार्टिंग में दिखाई थी ना आपको, सबसे पहले आपको पता करना है कि किस टाइप की हमारी स्लैब है। अच्छा, तो हमारी स्लैब वो किस टाइप की है, फोर एज डिसकंटिन्यू है ना, हमारे न्यूमेरिकल में लिखा था ना फोर एज डिसकंटिन्यू, एक बार मैं दिखा देता हूँ आपको, ये रहा, the corners of the slab है हेल्ड डाउन, ठीक है, डिसकंटिन्यू है। अब डिसकंटिन्यू है तो देखिए उस टेबल में देखते हैं लास्ट वाला है फोर एज डिसकंटिन्यू, तो यहाँ पे नेगेटिव पॉजिटिव मूवमेंट होगी नहीं, तो हमें बस ये देखना है कि एल बाई एक्स का रेशो से हमें शॉर्टर स्पैन की वैल्यू ले लेनी है और लॉन्गर स्पैन की वैल्यू ले लेनी है, ठीक है। तो alpha X shorter span coefficient, alpha Y longer span coefficient, L L Y by L X की वैल्यू इतनी आ रही है। अब क्या है कि हमारे पास जो टेबल में वैल्यू है L Y by L X one point two के लिए इतनी है अल्फा एक्स और 1.3 के लिए इतनी है अल्फा एक्स, लेकिन हमारी वैल्यू है 1.25, तो इंटरपोलेशन से अल्फा एक्स निकल जाएगा इतना और अल्फा वाई निकल जाएगा इतना। इंटरपोलेशन मैंने क्लास में एक लेक्चर में बता चुका हूँ कैसे निकालते हैं, ठीक है। 1.2 की वैल्यू टेबल में मिल जाएगी, 1.3 की, तो 1.25 कैसे निकालना है, सेम एज आपको अल्फा वाई निकाल लेना है, ठीक है। अब अल्फा एक्स अल्फा वाई निकल चुका है तो मूवमेंट दोनों डायरेक्शन में निकल जाएगी। फॉर्मूला आपको बताया हुआ है alpha X W U L X square और alpha Y W L Y square as per I S code page number 90 पे वैल्यू दी हुई है, तो मूवमेंट हमारी एम यू एक्स और एम यू वाई दोनों हमारी निकल चुकी है। अब डेप्थ चेक करनी हो तो याद हो आपको लास्ट जो न्यूमेरिकल हमने किए हैं वन वे स्लैब के, स्लैब के जो भी न्यूमेरिकल किए हैं उसमें हमें मूवमेंट गिवन है और point eight seven F Y वाला इक्वेशन हम लगाते हैं, उसमें डेप्थ रिक्वायर निकालते हैं, वही इक्वेशन है, थोड़ा सा शॉर्ट में लिखी हुई है, ठीक है। तो मूवमेंट हमारे पास है, डेप्थ रिक्वायर हमने निकाली तो 72.89। आप डेप्थ रिक्वायर्ड जो वन वे वाले जो न्यूमेरिकल है जैसे उसमें निकाला वैसे ही इसमें निकाल सकते हो, ठीक है। तो डेप्थ रिक्वायर्ड जो निकली है हमारी 72.89 नाइन एम एम निकली है और जो प्रोवाइड कर रहे हैं वन सिक्सटी एम एम, तो ये ओके है हमारे लिए। अब रिइंफोर्समेंट निकालना है तो लॉन्गर स्पैन की बात करते हैं। तो लॉन्गर स्पैन को हमने तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया है। ये आपकी मिडल एज, शॉर्टर एज, ठीक है, वो edge sorry edge strip, middle strip, middle strip की लेंथ दी हुई है। तो विड्थ ऑफ मिडल स्ट्रिप निकाल लेंगे three by four into L Y, ये आ गया थ्री पॉइंट एट सेवन, ये मिडल स्ट्रिप की लेंथ आ गई, ठीक है। मोमेंट दिया हुआ है, बी हम एज्यूम करेंगे विड्थ वन मीटर के लिए डिजाइन करेंगे और डी हमें दिया हुआ है one sixty M M. Percentage of steel, देखिए आपके पास दो तरीके हैं, या तो आप moment equal to A S T वाला फॉर्मूला निकाल के पहले ए एस टी निकालोगे, ए एस टी निकालने का उससे पी टी निकाल लोगे, या फिर आप डायरेक्टली इस इक्वेशन से पी टी निकाल लोगे, परसेंटेज ऑफ स्टील। दोबारा से बताता हूँ मैं स्टूडेंट्स, लास्ट लेक्चर्स में जब हमने वन वे स्लैब के न्यूमेरिकल हम करते हुए आ रहे हैं, उसमें जब हम परसेंटेज ऑफ स्टील निकालना होता था तो पहले मोमेंट की इक्वेशन से हम ए एस टी निकालते थे, फिर ए एस टी से हम परसेंटेज ऑफ स्टील निकालते थे। आप वैसे भी कर सकते हो या फिर डायरेक्ट इस इक्वेशन से परसेंटेज ऑफ स्टील पहले निकाल लो और फिर एरिया ऑफ स्टील इस तरह से निकाल लो। तो पीटी निकल गया point two percent, area of steel तीन सौ बीस निकल गया M M square, eight M M का डाया एज्यूम किया तो एक बार का एरिया इतना आ गया। स्पेसिंग के लिए हम ये निकाल लेंगे तो one fifty seven point one आ रही है। हमेशा याद रखना जो भी स्पेसिंग है उसको राउंड अप नहीं करना, राउंड डाउन करना है, यानी कि नीचे वाली वैल्यू लेनी है। वन फिफ्टी एम एम हमने एज्यूम कर ली। अब वन फिफ्टी एम एम हमने स्पेसिंग एज्यूम की है तो दोबारा से हम कितना स्टील प्रोवाइड कर रहे हैं ये निकालेंगे, क्योंकि हमने राउंड अप की है, ठीक है। तो प्रोवाइडेड एरिया ऑफ स्टील क्या हो गया हमारा, ये तीन सौ पैंतीस। मिनिमम एरिया ऑफ स्टील वो याद होगा आपको, पॉइंट वन टू परसेंट लेते हैं क्रॉस सेक्शन का, तो ये दो सौ सोलह आ रहा है, प्रोवाइड हम तीन सौ पैंतीस कर रहे हैं तो ओके। तो फाइनली हमने लॉन्गर स्पैन में अलोंग द शॉर्टर स्पैन हमने क्या प्रोवाइड किया, आठ एम एम का डाया, डेढ़ सौ एम एम की स्पेसिंग अलोंग शॉर्टर स्पैन, ठीक है। अब रिइंफोर्समेंट इन लॉन्गर स्पैन, देखो एक चीज मैं आपको बता दूं, जब लिखा हुआ आ रहा है कि रिइंफोर्समेंट निकालना लॉन्गर स्पैन के अलोंग, यानी कि ऐसे ऐसे जो रिइंफोर्समेंट डलेगा तो इसी डायरेक्शन में स्ट्रिप को डिवाइड भी करना है, ठीक है। तो स्ट्रिप की विड्थ निकाल लेंगे, सेम एज प्रोसीजर जैसा अभी ऊपर निकाला है, विड्थ निकाल लेंगे, ये निकल गई।
मोमेंट दिया हुआ है पीटी का, उसी इक्वेशन से निकाल लेंगे, एएसटी निकाल लेंगे, डाया एज्यूम करा, स्पेसिंग निकाल ली, स्पेसिंग को राउंड डाउन कर दिया, 200 सीसी हो गया एमएमसीसी। अब प्रोवाइडेड, दोबारा से एक और बात आता हूँ, जब हमने स्पेसिंग कैलकुलेट की, उसको राउंड अप किया, तो अब राउंड अप करने के बाद जो स्पेसिंग आई उससे दोबारा से एरिया ऑफ स्टील निकाल लेंगे जो एक्चुअल में प्रोवाइड कर रहे हैं। दो सौ इक्यावन आ गई, मिनिमम 216 है तो हमारा ओके है। अब देखिए लॉन्गर स्पैन और शॉर्टर स्पैन की जो मिडल स्ट्रिप है उसके लिए रेनफोर्समेंट निकल चुका है। आठ एम एम का डाया, एक डेढ़ सौ एम एम की स्पेसिंग पे, एक दो सौ एम एम की स्पेसिंग पे, ठीक है। अब निकालना है हमें एजिस पे, एज स्ट्रिप जो है उस पर रेनफोर्समेंट, तो उस पर I S code ने कहा है कि मिनिमम जो प्रोवाइड कर दो, मिनिमम कितना आ रहा था हमारा 216, जो 0.12 हमने निकाला था, ठीक है। तो आठ एम एम का डाया यूज किया, नंबर ऑफ बार निकल गए हमारे पाँच, पाँच बार हमें एज स्ट्रिप पे डालने हैं, तो स्पेसिंग निकालने के लिए हमें पता होना चाहिए एज स्ट्रिप की लेंथ क्या है, ठीक है। वो आप निकाल लोगे, जो आपको दी हुई थी एज स्ट्रिप की लेंथ मैं आपको बता देता हूँ ऊपर करके, यहाँ पर ये देखिए एल बाई एट, ठीक है। नंबर ऑफ बार आपको पता है पाँच डालने हैं, ठीक है, और आपको लेंथ पता है, तो लेंथ से पाँच को डिवाइड कर दोगे तो स्पेसिंग आ जाएगी सेंटर टू सेंटर। अब हमें प्रोवाइड करना है टॉर्जन के लिए रेनफोर्समेंट, ठीक है। टॉर्जन के लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले हमने थ्री बाई फोर करके हमने निकाल ली उसकी स्ट्रिप की ए एस टी निकाल लिया, steel provided in each layer torsion के लिए three by four into maximum A S T at mid span, ठीक है। ये I S code हमारा कह रहा है कि टॉर्जन के लिए अगर आपको स्टील प्रोवाइड करना है तो जो मैक्सिमम है हमारा, जो मिड में हम प्रोवाइड कर रहे हैं 335, उसका थ्री बाई फोर करके जो दो सौ इक्यावन आ गया प्रोवाइड कर देंगे वन मीटर विड्थ के लिए, ठीक है। अब शॉर्टर एज और लॉन्ग स्ट्रिप की एज स्ट्रिप की हमने डिस्टेंस निकाल ली है, और फिर एट एम एम का डाया प्रोवाइड करें तो स्पेसिंग निकल जाएगी एक सौ नब्बे एम एम। तो एजिस पे जो आ गया हमारा प्रोवाइडेड एक सौ नब्बे सेंटर टू सेंटर आठ एम एम का डाया फॉर टॉर्जन, ठीक है। अब देखो यहाँ ध्यान रखने वाली बात है आपको, जब भी मैंने लास्ट टाइम भी बताया था, जब भी डिज़ाइन की प्रॉब्लम आएगी तो उसकी डिटेलिंग ड्राइंग जरूर बनानी है। तो ये है आपका शॉर्टर स्पैन, ये डिस्टेंस से पता चल रहा होगा। ये आपके रेड वाली जो लाइन है ये आपका है रिइंफोर्समेंट अलोंग शॉर्टर स्पैन आठ एम एम का डाया, डेढ़ सौ एम की स्पेसिंग, और जो सर्कल है ये है लॉन्गर स्पैन के अलोंग। और मैंने जो बताया था कि 50% प्रोवाइड करते हैं नेगेटिव मोमेंट के लिए, तो यहाँ पे अगर एट एम एम है डेढ़ सौ की स्पेसिंग में तो एट एम एम तीन सौ की स्पेसिंग हो जाएगी यहाँ पे, ठीक है। सेंटर टू सेंटर ये डिस्टेंस हमने बताई हुई थी। फर्स्ट I S code क्या कह रहा है, one point, zero point one five L discontinue edges के लिए, ओवरऑल डेप्थ आपकी वन एट्टी फाइव है। तो जिस तरह से हमने लॉन्गर स्पैन, शॉर्टर स्पैन का ये बनाई ड्राइंग, उसी तरह लॉन्गर स्पैन की बनाओगे आप, और उसके बाद टॉप व्यू और बॉटम व्यू बनाओगे। देखिए टॉप व्यू का मैंने रफली डिटेलिंग बताई है, फिर मैं एक आपको सही से ड्राइंग भी दिखाऊंगा कि ये है हमारी टॉप व्यू की, जिसमें ये आपका लॉन्गर स्पैन के अलोंग है, ठीक है। इसकी आपका याद हो तो आपको लॉन्गर स्पैन में क्या आपका रेनफोर्समेंट हमने प्रोवाइड किया था, eight M M at the rate दो सौ की स्पेसिंग सेंटर टू सेंटर। और शॉर्टर स्पैन है ये आपका रेड वाला, ये एट एम एम डेढ़ सौ की स्पेसिंग, ठीक है। और आपका ये है आपका टॉर्जन के लिए रेनफोर्समेंट थ्री बाई फोर जो लिया था आपने, दो सौ बयालीस एम एम स्क्वायर जो आया था, ठीक है। अब ये देखिए एक ड्राइंग है, इस तरह से आपको ड्राइंग बनानी है डिज़ाइन के बाद, जिसमें आपको लॉन्गर स्पैन के अलोंग रिइंफोर्समेंट विथ स्पेसिंग दिखाना है, शॉर्टर स्पैन के अलोंग विथ स्पेसिंग दिखाना है, टॉर्जन के लिए जो प्रोवाइड किया है वो दिखाना है स्पेसिंग के साथ, ठीक। अब आप कह रहे होंगे कि यहाँ पर ये ज़्यादा है आपका, इसको समझ लेना, यहाँ पर आपका स्पेसिंग कम दिखाई दे रही है, यहाँ पे ज़्यादा दिखाई दे रही है। दरअसल टॉप से जब आप देखोगे, मैंने कहा था 50% बार को बेंड कर देना है ऊपर की ओर, तो ये वाला बार सीधा जाना चाहिए था, लेकिन ये बेंड ऊपर की ओर हो गया, इसकी वजह से ये दिखाई नहीं दे रहा है यहाँ पे टॉप व्यू में, ठीक है। ये बेंड हुए हुए हैं बार, ये कहाँ दिखाई देंगे, टॉप के उसमें प्लान में दिखाई देंगे, देखो इसमें ये रे बार, ठीक है। एक बार और समझा देता हूँ मैं। अगर इसमें आप देखोगे, टॉप से अगर आप देखोगे, टॉप व्यू देखोगे आप, तो आपको क्या दिखाई देगा, आपको टॉप व्यू में ये वाला बार दिखाई देगा, ये यहाँ पर तो कोई बार नहीं है, है ना। अगर टॉप से मैं इसको देखूं स्लैब को तो ऐसे ये बार दिखाई देंगे, अगर बॉटम से देखूं तो ये वाला बार दिखाई देगा। तो वही चीज़ है, ये प्लान है बॉटम पे, ये है टॉप पे, क्योंकि बॉटम पे जो रिइंफोर्समेंट है ये वाला ऑल्टरनेट बार बैंड हो जाते हैं टॉप में, ठीक है। तो टॉप के व्यू में ही ये दिखाई देंगे, ठीक है, समझ गए। तो इस तरह से आपको ड्राइंग बनानी है। तो ये यहाँ पे आपका टू वे स्लैब फिनिश हो गई है। एक चीज़ और इसमें रह गई है आपको डिफ्लेक्शन और शियर फोर्स के लिए और चेक करना है। मैं आपको दिखा देता हूँ, पिछली बार जो न्यूमेरिकल किए थे उसमें सेम वैसे ही करना है और कुछ नहीं करना है इसमें।
ये आपका वन वे देख, चेक फॉर शियर जैसे हम करते थे, वी यू आप निकाल लोगे। वी यू आपका दो तरीके से निकलेगा, वी यू एक्स और वी यू वाई, ठीक है, क्योंकि वी यू का फॉर्मूला क्या होता है आपका W U L by two, तो एल क्या हो जाएगा, एल एक्स और एल वाई, तो दो वी यू निकलेंगे, टी वी निकाल लोगे, पी टी निकाल लोगे, टी सी निकाल लोगे और आप ये चेक कर लोगे, फिर shear reinforcement is not required. Check for deflection, L by D shorter span के लिए, लॉन्गर स्पैन के लिए के की वैल्यू निकाल लोगे जो I S code page figure number four में दिया हुआ है, के की मल्टीप्लाई करोगे रेशियो निकल जाएगा। फिर जो एक्चुअल में प्रोवाइड कर रहे हो, जैसे कि शॉर्टर स्पैन में एल क्या है आपका फोर, डी क्या है वन सिक्सटी, तो रेशियो निकल जाएगा। लॉन्गर स्पैन में एल क्या है फाइव मीटर, डी क्या है वन सिक्सटी, तो दोनों में निकाल के आप चेक करके बताओगे कि आपका डिफ्लेक्शन में पास है। तो इस तरह से ये वन वे और टू वे स्लैब हो चुकी है आपका। अब इसके ऊपर टू वे के टू वे का जब मेल आएगा टू वे स्लैब के लेक्चर का, तो उसके साथ असाइनमेंट और उसकी डेट अटैच होगी, और लास्ट डेट आज है ट्वेंटी फाइव फिफ्थ तो फर्स्ट असाइनमेंट की, तो उसको सबमिट कर देना, उसके बाद असाइनमेंट एक्सेप्ट नहीं होगा। तो कोई भी डाउट हो तो कमेंट जरूर करना, और कोई भी कमेंट नहीं कर रहा है इसका मतलब कोई डाउट नहीं आ रहा है, डाउट हो तो कमेंट जरूर करो, ठीक है। कमेंट करोगे तो डाउट सभी को क्लियर हो जाएगा। व्हाट्सएप पे मत पूछना अलग से, यूट्यूब पे वीडियो के नीचे कमेंट करो, ठीक है। Thank you.